हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और कर्मचारियों के लिए मैं बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूँ मैं। 18 मंथ के डीए और डीआर में आपको कितना एरियर मिलने वाला है, आपको पूरी टेबल में बताया जाएगा, आपको कितना डिफरेंस मिलेगा, आपकी पेंशन आपकी सारी बताई जाएगी, आपकी बेसिक पेंशन जितनी भी हो पूरी एक बहुत अच्छे से टेबल प्रिपेयर की गई है। उस टेबल के थ्रू आपको सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में बताई जाएँगी। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लॉन्ग हो सकता है, लेकिन आपके जितने भी डाउट्स हैं आपके 18 मंथ डीए और डीआर को रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे। साथ ही साथ टेबल में आप ये भी देख पाएँगे कि आपको कितना डीए और डीआर एरियर सहित मिलेगा, टोटल एरियर्स कितना मिलेगा, चाहे वो जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में हो, चाहे जुलाई 2020 से जनवरी 2021 के बीच में हो। साथ ही साथ जो जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच का जो 18 मंथ का डीए और डीआर है, टोटल आपको टेबल में दिखाया जाएगा। आपकी बेसिक के साथ में आपका डिफरेंस करके सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में दिखाई जाएँगी। थोड़ा वीडियो लॉन्ग हो सकता है, मैंने पहले भी बोला है, बट सारे चीज़ें इसमें कंप्लीट बहुत अच्छे से की गई हैं। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को भी प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। आपकी स्क्रीन पर ये टेबल दिखाई दे रही है, जिसमें आप सबसे पहले कॉलम में आप देख सकते हैं कि आपकी बेसिक पेंशन, आपकी बेसिक फैमिली पेंशन कितनी है। दूसरे कॉलम में आप देख सकते हैं कि आपको उस टाइम पे 17% डी आर के साथ में कितना परसेंट डी, कितना आपको डी आर मिलता। इसके बाद में आपको पता है कि जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में 4% की डी आर में बढ़ोतरी हुई थी। इसके बाद में इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है। इसके बाद में टोटल 6 मंथ यानी जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में जो 6 मंथ का टोटल, अ, कितना आपको रुपए मिलते हैं वो भी आपको दिखाए गए हैं। आगे हम बात करते हैं जैसे जैसे डीए बढ़ता गया यानी जुलाई 2020 से जनवरी 2021 के बीच में आपको पता है कि ये टोटल 24% डीआर हो गया, तो 24% कितना मिलता आपको। इसके बाद में आपको डिफरेंस कितना हुआ टोटल, और टोटल 6 मंथ में आपको कितना प्रोवाइड कराया गया, ये भी इसमें आप तो आपको हम टेबल में बताने वाले हैं। और एट द लास्ट जनवरी 2021 से जुलाई 2021 में कितना अब फिर से जो मैं, जो डीआर बढ़ा वो 28% हो गया, और जुलाई 2021 के बाद से आपको 28% से बढ़ोतरी करके महंगाई भत्ता और महंगाई राहत आपको दिया जा रहा था। तो हम इस टेबल में ये भी बताएंगे कि आपको 28% के रेट से डीआर कितना मिला था, कितना डिफरेंस था, और साथ ही साथ टोटल 6 मंथ को करने के बाद में आपको टोटल अगर 18 मंथ का डीए और डीआर प्रोवाइड कराया जाएगा तो टोटल कितना एरियर्स बनने वाला है। क्योंकि अभी जो है कुछ पिछले कुछ दिनों ही, अ, जो है यूनियंस और गवर्नमेंट यूनियंस जो है कंटिन्यू सरकार से इसके रिगार्डिंग बातचीत भी कर रही है। बहुत जल्दी कोई ना कोई इसका सॉल्व सोल्यूशन निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए हम फिलहाल टेबल पर लेके चलते हैं। तो पहले कॉलम में आप देख लीजिए, पहले कॉलम में जो जो पेंशन और फैमिली पेंशन है वो नौ हज़ार रुपये अगर किसी पेंशनर्स की पेंशन या फैमिली पेंशन है तो सत्रह परसेंट डी आर से उसको पंद्रह सौ तीस रुपये प्रोवाइड कराए जाएँगे। वहीं अगर वो इक्कीस परसेंट डी आर मिलता है यानी चार परसेंट बढ़ोतरी के बाद में, तो उसको जो है अठारह सौ नब्बे रुपये उसको मिलेंगे, मिलते थे उस टाइम पे। और डिफरेंस जो टोटल जो हुआ था इसमें ये सत्रह से इक्कीस परसेंट का, वो जो है तीन सौ साठ रुपये होता। और टोटल सिक्स मंथ की अगर हम बात करें, सिक्स मंथ के बाद में तो ये इक्कीस सौ साठ रुपये टोटल आपका जो है जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में छः मंथ का एरिया बनता। अब बात करते हैं आगे, जैसे जैसे महंगाई भत्ता बढ़ता गया तो 24 परसेंट डी आर से जो इक्कीस सौ साठ रुपये इसमें आपको नौ हज़ार बेसिक पे के हिसाब से इक्कीस सौ साठ रुपये मिलते। डिफरेंस की बात करें, यानी फिर से जब सत्रह से वापस से चौबीस परसेंट डी आर हुआ तो उसमें डिफरेंस जो क्रिएट हुआ वो छः सौ तीस रुपये हुआ। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल सिक्स मंथ यानी नेक्स्ट सिक्स मंथ में, यानी जुलाई 2020 से जनवरी 2021 से नेक्स्ट सिक्स मंथ में ये सैंतीस सौ अस्सी रुपये का डिफरेंस बड़ा क्रिएट हुआ। अगला जो है इसमें 28 परसेंट जब डीए और डीआर हुआ तो नौ हज़ार बेसिक पेंशन या फैमिली पेंशन के एम्प्लॉयज़ या पेंशनर्स को जो है 28 परसेंट डी आर से पच्चीस सौ बीस रुपये हुए। वहीं अगर हम जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच में जो डिफरेंस क्रिएट हुआ वो तीन सौ साठ रुपये था। और टोटल सिक्स मंथ का अगर हम बात करें, टोटल सिक्स मंथ का आपको फिर से जो डी आर हुआ वो इक्कीस सौ साठ रुपये हुआ, यानी कि तीन जो अलग अलग इंस्टॉलमेंट्स थी उनमें टोटल आपको नौ हज़ार बेसिक पेंशन है तो आपको इक्यासी सौ रुपये टोटल एरियर्स के रूप में मिलने वाले हैं। अगला हम बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनकी बेसिक पे नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये है, उनको सत्रह परसेंट डी आर से पंद्रह सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे मिलेंगे। इक्कीस परसेंट डी आर से उन्नीस सौ बयालीस दशमलव पाँच रुपये मिलेंगे। और इनका हम डिफरेंस करते हैं तो तीन सौ सत्तर रुपये इनको मिलने वाले हैं। अगर हम सिक्स मंथ टोटल बात करते हैं तो बाईस सौ बीस रुपये मिलेंगे। और अगर फिर से महंगाई भत्ता बढ़ता बढ़ा है जिस प्रकार से तो चौबीस परसेंट डी आर से इनको बाईस सौ बीस रुपये मिलेंगे। डिफरेंस की बात करें तो छः सौ सैंतालीस दशमलव पाँच रुपये मिलेंगे। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो three thousand eight hundred eighty five rupees मिलेंगे। और टोटल हम अट्ठाईस परसेंट की बात करें, अट्ठाईस परसेंट डी आर जब बढ़ा तो पच्चीस सौ नब्बे रुपये मिलेंगे। और डिफरेंस की बात करें तो तीन सौ सत्तर रुपये होता है। और टोटल लास्ट में जो जनवरी दो हज़ार इक्कीस से जुलाई 2021 के बीच में जो डिफरेंस हुआ वो बाईस सौ बीस रुपये था। और टोटल एरियस की बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर जिनकी बेसिक पे नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये थी, टोटल अगर हम एरियर्स की बात करें अठारह मंथ्स डी ए अठारह मंथ्स डी आर की तो आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये उनको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट की हम बात करें, नेक्स्ट टेबल में आप देख सकते हैं कि नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये है तो सत्रह परसेंट की दर से उनको सोलह सौ तेईस रुपये सोलह सौ तेईस रुपये पचास पैसे उनको मिलेंगे। वहीं अगर इक्कीस परसेंट जब बढ़ाई बढ़ोतरी हुई जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में तो दो हज़ार पाँच रुपये पचास पैसे उनको मिले। और हम डिफरेंस की बात करें तो थ्री एट्टी टू रुपीज़ इसमें डिफरेंस हुआ। टोटल अगर सिक्स मंथ की बात करें डिफरेंस करने के बाद में तो two thousand two hundred ninety two rupees total provide कराए गए कराए जाएँगे। और अगर चौबीस परसेंट डी आर की बात करें तो चौबीस परसेंट डी आर के रूप में भी सेम जो डेटा है यानी two thousand two hundred ninety two rupees मिलेंगे। और अगर डिफरेंस की बात करें तो six hundred sixty eight rupees five fifty पैसे उनको जो है डिफरेंस क्रिएट हुआ। उस डिफरेंस की वजह से टोटल सिक्स मंथ का जो डी आर हुआ वो फोर थाउजेंड इलेवन रुपीज़ हुआ। और अट्ठाईस परसेंट की दर से बात करें तो छब्बीस सौ सत्ताईस रुपये उनको मिलेंगे। और टोटल अगर डिफरेंस की बात करें फिर से तो तीन सौ बयासी रुपये हुए। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो बाईस सौ बानवे रुपये मिलेंगे। लेकिन तीन तीन अलग अलग इंस्टॉलमेंट्स की बात करें यानी अठारह मंथ्स की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ पंचानवे रुपये उनको टोटल जो है एरियर्स मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो है नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये पेंशन या बेसिक पेंशन है तो सत्रह परसेंट की दर से उनको सोलह सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे मिलेंगे और इक्कीस परसेंट जब बढ़ोतरी हुई तो उसके हिसाब से दो हज़ार अड़सठ रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले हैं। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो थ्री नाइन्टी फोर रुपीज़ उनका डिफरेंस होने वाला है और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand three hundred sixty four rupees उनको टोटल मिलने वाले हैं और अगर चौबीस सौ, चौबीस परसेंट की बात करें तो चौबीस परसेंट जो है तेईस सौ चौंसठ रुपये उनको मिलेंगे और डिफरेंस की बात करें तो six eighty nine point five rupees मिलेंगे और टोटल सिक्स मंथ्स की बात करें तो four thousand one hundred thirty seven rupees उनको मिलने वाले हैं। ट्वेंटी एट परसेंट की डी आर से बात करें twenty eight percent D R जब उनको मिला तो two thousand seven hundred fifty eight rupees मिलेंगे। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो three ninety four rupees difference होता है और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand three hundred sixty four rupees उनको मिलने वाले हैं। और टोटल एरियाज की बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनका बेसिक जो है नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये रहा, उनको eight thousand eight hundred sixty five rupees उनको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट जो है जैसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनकी बेसिक दस हज़ार एक सौ पचास रुपये थी, उनको सत्रह परसेंट की दर से डी आर उस टाइम जो मिल रहा था वो सत्रह सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे था। वहीं अगर इक्कीस परसेंट डी आर में जब बढ़ोतरी हुई चार परसेंट की, जिसमें इक्कीस सौ इकतीस रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले थे। साथ ही डिफरेंस की अगर क्रिएट करें तो डिफरेंस जो है चार सौ छः रुपये मिलने वाला है। और अगर सिक्स मंथ टोटल की बात करें डिफरेंस क्रिएट करने के बाद में तो two thousand four hundred thirty six रुपये उनको मिलेंगे। वहीं अगर चौबीस परसेंट डी आर के बाद में बात करें तो two thousand four hundred thirty six rupees D R होगा ट्वेंटी फोर की परसेंट डी आर के। और साथ ही साथ अगर डिफरेंस की बात करें तो seven hundred ten rupees fifty पैसे उनको डिफरेंस इससे मिलने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल सिक्स मंथ जो होने वाला है और four thousand two hundred sixty three rupees होगा। और अट्ठाईस परसेंट डी आर की बात करें तो टू हंड्रेड।
Two thousand eight hundred forty two rupees मिलने वाले हैं। और अगर डिफरेंस की बात करें तो चार सौ छः रुपये छः रुपये उसमें डिफरेंस होगा। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल जो है चौबीस सौ छत्तीस रुपये उन्हें मिलने वाले हैं। और टोटल एरियर्स की बात करें तो नौ हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये का टोटल एरियर्स उनको बनने वाला है। नेक्स्ट की बात करें तो दस हज़ार चार सौ पचास रुपये बेसिक पेंशन या फैमिली पेंशन जिनकी है, उनको जो है सत्रह परसेंट डी आर से सत्रह हज़ार, सत्रह सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले हैं। सत्रह परसेंट से इक्कीस परसेंट की बात करें तो इक्कीस सौ चौरानवे रुपये पाँच पैसे उनको, पचास पैसे उनको मिलने वाले हैं। अगर डिफरेंस की बात करें तो फोर एटीन रुपीज़ उनको टोटल डिफरेंस होगा। साथ ही साथ अगर हम सिक्स मंथ टोटल की बात करें तो two thousand five hundred eight rupees होगा। वहीं अगर फिर से महंगाई भत्ता चौबीस परसेंट हुआ था जिस टाइम पे जुलाई 2020 से जनवरी 2021 में तो पच्चीस सौ आठ रुपये टोटल उनको मिलने वाले हैं। और अगर इसमें डिफरेंस देखें तो सात सौ इकतीस मतलब पचास पैसे डिफरेंस होता है। और अगर टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो four thousand three hundred eighty nine rupees total six month में उनको टोटल एरियर्स मिलेगा। और जब डी ए और डी आर जो है अट्ठाईस परसेंट हुआ इसमें तो two thousand nine hundred twenty six rupees होगा। और डिफरेंस की बात करें तो फोर एटीन इसमें टोटल डिफरेंस होने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand five hundred eighty eight rupees मिलने वाले हैं। और टोटल एरियर्स की बात करें तो एरियर्स के रूप में उनको नौ हज़ार चार सौ पाँच रुपये टोटल मिलने वाले हैं। अब लास्ट की बात करें, इसमें आप देख सकते हैं टेबल में ऐसे पेंशन या फैमिली पेंशन जिनका बेसिक पे दस हज़ार सात सौ पचास रुपये तो सत्रह परसेंट के डी आर की तरफ से eighteen hundred twenty seven rupees five fifty पैसे उनको सत्रह परसेंट की दर से मिलेगा। साथ ही साथ उनको बात करें आप देख सकते हैं इक्कीस परसेंट डी आर से तो बाईस सौ सत्तावन रुपये पचास पैसे मिलेंगे। और इस डिफरेंस की बात करें तो चार सौ तीस रुपये का डिफरेंस बड़ा होने वाला है। सिक्स मंथ टोटल की बात करें तो टोटल पच्चीस सौ अस्सी रुपये मिलेंगे। अगर चौबीस सौ चौबीस परसेंट डी आर होगा तो टोटल जो है पच्चीस सौ अस्सी रुपये उनको मिलेंगे। और अगर ये डिफरेंस की इसमें बात करें तो सात सौ बावन रुपये पचास पैसे टोटल डिफरेंस होने वाला है। टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल जो है चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये टोटल डिफरेंस होगा। और अट्ठाईस परसेंट डी आर की बात करें तो उसमें तीन हज़ार दस रुपये टोटल अट्ठाईस परसेंट डी आर मिलेगा। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो टोटल चार सौ तीस रुपये का बड़ा डिफरेंस होने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें जो कि जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच में होगा तो टोटल पच्चीस सौ अस्सी रुपये होंगे। और टोटल एरियर्स की बात करें जिसमें बेसिक पे दस हज़ार सात सौ पचास रुपये रहा तो नौ हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये आपका टोटल एरियर्स होने वाला है। तो आपने देखा कि तीन अलग अलग इंस्टॉल्मेंट्स में अट्ठारह मंथ का जो डी ए और डी आर था उसमें हमने आपको पूरा डिटेल में बताया कि ये सारी चीज़ें आपको कितना टोटल एरियर्स मिलेगा। तीन अलग अलग तीन अलग अलग बहुत एक।